जय मसीह की दोस्तों, अनुग्रह के सिंहासन पर बैठा हुआ हमारा पिता परमेश्वर हमारे जीवन के हर उतार चढ़ाव को जानता है। आप जिन मुसीबतों में हैं, जिन बातों के साथ आप आजमाइश में अपने दिनों को गुजार रहे हैं, आप विश्वास करिए कि पिता परमेश्वर जानता है। इसलिए आप अपने आप को अकेला मत समझिए। आपके साथ आपका पिता है जिसने आपको आज़ाद किया है और जिसने आपको पापों श्रापों से मुक्त किया है, और विश्वास करिए वो आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है इब्रानियों की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका सातवां और आठवां वचन। वचन कहता है, अतः जैसा पवित्र आत्मा कहता है, यदि आज तुम उसकी आवाज सुनो तो अपने हृदयों को ऐसे कठोर ना करो जैसे जंगल में परीक्षा के दिन उन्होंने मुझे क्रोध दिलाकर किया था। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत है। दोस्तों, इस वचन के द्वारा हमें मालूम चलता है कि जब हम परमेश्वर का वचन सुने तो हम अपने दिलों को कठोर ना करें। कठोर कैसे होते हैं हमारे दिल? हमारा दिल और हमारा मन कठोर कब होता है? जब घबराहट और डर हमारे जीवन में समा जाता है, जब परिस्थिति से हम डर जाते हैं, जब संसार हमें डराता है, तब हम उस वचन को ग्रहण नहीं कर पाते, हमारा मन कठोर हो जाता है। लेकिन Bible कहती है कि कोई भी स्थिति, कोई भी परेशानी इतनी बड़ी नहीं है कि हमें डरा सके, क्योंकि परमेश्वर ने हमको हर परिस्थिति से आजाद किया है। दोस्तों, यहां मुझे मरियम की याद आती है। जब जिब्राइल दूत मरियम के पास एकाएक गया, मरियम जिसकी मंगनी होने वाली थी, जिसके सामने सपने थे, खुशियां थी, उसका मंगेतर यूसुफ था, उसका जीवन था, उसने सपने देखे होंगे, लेकिन एकाएक मरियम के पास जिब्राइल दूत जाता है और परमेश्वर की आज्ञा को उसके सामने रखता है कि परमेश्वर तेरी कोख को यूज करना चाहता है और तुझे कुंवारेपन में गर्भवती बनाना चाहता है। मरियम ने जब इन वचनों को सुना, वो घबराई नहीं, वो डरी नहीं, उसने प्रार्थना की। उसने प्रार्थना की पवित्र आत्मा से, और पवित्र आत्मा ने उसे बताया कि जिस यूसुफ को तू प्यार करती है वही यूसुफ दाऊद वंश का है और वही इसका पिता कहलाएगा पृथ्वी पर। हालेलुया। इसलिए उसने विश्वास किया और उसने जिब्राइल दूत से कहा कि तेरे वचन के अनुसार मेरे जीवन में घटे, परमेश्वर के वचन के अनुसार मेरे जीवन में घटे। और इसीलिए अगर हम देखेंगे लूका एक का अड़तालीस, उसमें वो कितनी आनंदित है, कितने आनंद से भरी हुई है। और मरियम यहाँ पर पवित्र आत्मा के द्वारा भविष्यवाणी करती है। क्या कहती है? क्योंकि उसने अपनी दासी की दीनहीन दशा पर कृपा दृष्टि की है।
इसलिए देखो, अब से लेकर युग युगांतर की पीढ़ियां उसे धन्य कहेंगी। हालेलुया। ये किसने बताया उसे? पवित्र आत्मा ने। कैसे बताया? जब उसने अपने मन को कठोर नहीं किया, जब डर ने उसके मन को कठोर नहीं किया। अगर डर आपके अंदर है तो आपका मन कठोर हो जाएगा, आप किसी वचन को समझने के योग्य नहीं होंगे। अपने मन में डर मत बिसाइए, अपने मन को घबराहट से दूर करिए, क्योंकि शैतान आपको डराएगा, शैतान आपके जीवन में घबराहट लेकर आएगा, क्योंकि शैतान झूठा है, परमेश्वर सच्चा है। अपने मन में डर हमेशा से निकालिए और परमेश्वर के वचन को ग्रहण करिए, उसको समझने की कोशिश करिए, उसकी योजनाओं को जानने के लिए कोशिश करिए। जिस परमेश्वर ने आपको पाने के लिए अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दे दिया, तो वो क्या आपको इस सिचुएशन से नहीं निकाल सकता? निकाल सकता है। लेकिन कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी मुसीबत हो, हमें परमेश्वर को पहला स्थान देना है। जैसे शद्रक, मेशक, अबेदनगो के सामने आग की भट्टी थी, वो जानते थे कि पूरा साम्राज्य, पूरा राज्य उनके खिलाफ है, लेकिन तब भी उन्होंने परमेश्वर को पहला स्थान दिया और उन्होंने कहा कि नहीं नबूकदनेस्सर राजा, हम तेरे सामने नहीं झुकेंगे, हम उस मूर्ति के सामने नहीं झुकेंगे, चाहे हमारे सामने तू आग की भट्टी दिखाता है। आज उनका जीवन खतरे में था, उनके सामने मौत खड़ी हुई थी, तब भी वो नहीं, तब भी वो विचलित नहीं हुए, क्योंकि उन्होंने वचन को ग्रहण कर लिया। इसलिए मेरे भाई, मेरी बहन, हमें वचन को ग्रहण करना है। जब हम वचन को ग्रहण करेंगे तब परमेश्वर का अद्भुत आशीष हमारे जीवन में काम करेगा। Praise the Lord. इसीलिए रोमियो बारह का दो क्या कहता है कि इस संसार के अनुरूप न बनो, परंतु अपने मन के नए हो जाने से तुम परिवर्तित हो जाओ, कि परमेश्वर की भली, ग्रहण योग्य और सिद्ध इच्छा को तुम अनुभव से मालूम करते रहो। परमेश्वर की भली और भांति और भली इच्छा क्या है? आपके जीवन को सुख देना, आपके जीवन में काम करना। वो आपके जीवन में कब काम करेगा? जब आप डरेंगे नहीं, जब आप परमेश्वर के करीब रहेंगे, जब आप अपने मन को कठोर नहीं करेंगे और परमेश्वर के मन को ग्रहण, परमेश्वर के वचन को ग्रहण करेंगे, तब आप उसकी इच्छा को जानेंगे। क्योंकि कोई भी मुसीबत आपके जीवन में टिक नहीं सकती है। और क्या पता जो मुसीबत आ रही है वो आपके जीवन में एक उद्धार लेकर आए, शांति लेके आए, सुख लेकर आए, आपकी बुद्धि खोले, आपको बताए कि जीवन क्या है। क्योंकि ताड़ना परमेश्वर देता है। Bible में लिखा हुआ है इब्रानियों बारह पाँच छह कि ताड़ना पिता देता है पुत्र को, जिसे वो प्यार करता है उसे डांटता भी है। तो अल्टीमेटली हमें महसूस करना है, हमें जानना है, हमें मनों को खोलना है। हमारे सामने जो भी परिस्थिति है उससे डरना नहीं है, क्योंकि उस परिस्थिति में भी हमें परमेश्वर को पहला स्थान देना है और परमेश्वर हमारा हाथ कभी नहीं छोड़ेगा।
आइए दोस्तों, हम पवित्र परमेश्वर के सामने नतमस्तक होते हैं, उसे ऊंचा स्थान देते हैं। हे पिता परमेश्वर, हमारी कोई भी स्थिति, कोई भी परिस्थिति हो, लेकिन तू हमारे साथ है। हम जानते हैं तू हमें देखता है, तू जीवित है, तू हमारा निगहबान है। तूने हमें चुना है और तू हमसे प्यार करता है। तूने हमें अपना पुत्र बनाया है, तूने हमें अपनी पुत्री बनाया है और तू झूठा नहीं है, तू विश्वास योग्य है। तेरा हाथ, तेरा उपस्थिति, तेरा नाम हमारे साथ है और हम उस साहस के साथ इस दुनिया के सामने खड़े रहेंगे कि चाहे कुछ भी हो, लेकिन यीशु मसीह परमेश्वर मेरे साथ है। वो न तो कभी मुझे छोड़ेगा, न तो कभी मुझे त्यागेगा। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं। आमीन, आमीन, आमीन।